Welcome back again guys, मैं Tarun Rajput आपका welcome करता हूं आपके अपने चैनल में। सो गाइस, इधर मैं बात करने वाला हूं Kartik Aaryan की न्यू मूवी का ट्रेलर कल मैंने देखा और दोस्तों उसी का मैं रिव्यू करने वाला हूं कि Kabir Khan के डायरेक्शन में मूवी बन रही मूवी ये मूवी इसका नाम है जिसका नाम बताया आपको Chandu Champion. सो जी हाँ दोस्तों, Chandu Champion का मैंने ट्रेलर देखा तो फाइनली मेरे को कैसा लगा तो यही बातें करूंगा। इससे पहले आपको बताता चलूँ कि Kabir Khan के डायरेक्शन में जो जो मूवीज़ बनी हैं आपको पता होगा कि काबुल एक्सप्रेस, बजरंगी भाईजान, फैंटम, ट्यूबलाइट, 83 जैसे ये मूवीज़ दे चुके हैं, जिसमें से ट्यूबलाइट फ्लॉप हो गई थी, 83 भी फ्लॉप हो गई थी दोस्तों, और काबुल एक्सप्रेस, फैंटम भी, एक था टाइगर भी शायद इनकी थी, आप बता देना कमेंट में। I think मुझे अली अब्बास जफर की लग रही थी, बट दूसरी शायद इनकी हो सकती है। और ट्यूबलाइट भी फ्लॉप हो गई थी। और सिर्फ बजरंगी भाईजान एक ऐसी ज़बरदस्त फिल्म निकल कर उतरी थी जिसने धमाका कर दिया था चारों तरफ। और Chandu Champion, सो क्या Chandu Champion में Kabir Khan अपने डायरेक्शन में सक्सेसफुल होते हैं कि नहीं होते हैं, तो मैं आपको बताता चलूँ दोस्तों, Chandu Champion का ट्रेलर वाज ऑसम, बहुत ज़बरदस्त सरप्राइज ही दिया यार इस ट्रेलर ने। यार Kartik Aaryan का जो लुक दिखाया गया ना वो हैरत अंगेज़ है, बिल्कुल हिला डाला उस लुक ने दोस्तों, बहुत ज़बरदस्त मेरे को लगा लुक, और इतना ज़बरदस्त कि यार आप इसको बहुत मूवीज़ के साथ कंपेयर करोगे, बट फिर भी उस बंदे ने बहुत मेहनत की है। सो तो उसकी मेहनत के लिए तो मैं यार मैं ये कहूँगा कि एक लाइक तो बनता ही बनता है। और इस मूवी को देखने के लिए यार मैं तो वेरी एक्साइटेड हूँ, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ कि यार इस मूवी को देखना ही है। तो जब मैंने पोस्टर देखा था मैं समझ गया था यार कुछ अलग ही होने वाला है। मैं कह रहा हूँ कि Kartik Aaryan की लाइफ की सबसे बड़ी ये फिल्म उतरेगी। जैसे पहले रणबीर कपूर के लिए संजू थी, उसके बाद एनिमल ज़बरदस्त फिल्म गई, ब्रह्मास्त्र गई। सो ऐसे में अब दोस्तों नेक्स्ट सुपरस्टार Kartik Aaryan है। सो इस बंदे ने थोड़ा समय तो जरूर लिया, बट इतनी जल्दी बॉलीवुड में अपने पैर जमा लिए ना। So back to back blockbuster देगा। भूल भुलैया 3 भी दोस्तों आ रही है, आपको पता है कि भूल भुलैया 3 में भी क्या ज़बरदस्त होने वाला है काम। और Chandu Champion की तो यार क्या ही बात है, जिस हिसाब के पोर्शंस दिखाए गए हैं, जैसे उनको गोली लगती है, गोलियां 9 गोलियां लगी हुई हैं, 2 साल तक कोमा में है, और जब वो उठते हैं उनके सिपाही कहते हैं आप किसी और मुल्क में नहीं, अपने मुल्क हिंदुस्तान में हो। तो वो बियर्ड वाला लुक और क्लीन शेप वाला हर एक चैंपियन बनना है, उसको चैंपियन बनना है, चाहे दंगल वाला सीन हो, क्यों ऐसे बॉक्सिंग रिंग वाला है, चाहे हमें ब्रदर्स की याद दिलाता है, चाहे हमें दंगल या लाल सिंह चड्ढा की, ऐसे कई चीज़ें मिक्स सी की हुई हैं। बट ये डायरेक्शन यार मैं कह रहा हूँ बढ़िया तरीके से करे, और ये ना हो कि जैसे भरत भारत फिल्म को एक मिक्सअप सा कर दिया था ना, काला पत्थर ये वो बजरंगी भाईजान सब चीज़ें एक में डाल दी थी और उसका शेक बना के प्रो-, परोस दिया था, वो चीज़ ना हो।
स्टोरी अच्छी हो बट ये मूवी चलने के चांसेस बहुत ज़्यादा है दोस्तों। मुझे लगता है ये इसकी लाइफ की सबसे बेस्ट मूवी और बेस्ट परफॉर्मेंस होने वाली है Kartik Aaryan के लिए। सो, इधर विजय राज का भी रोल काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। सो, बाकी ओवरऑल सब ठीक है। बाकी आप लोगों को कैसा लगा तो कमेंट में बताइएगा इस ट्रेलर के बारे में। और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर जाइएगा ताकि आपके लिए वीडियो लाते रहे, बार बार आते रहे। आप सब्सक्राइब नहीं करते हो चैनल को, वीडियो को लाइक नहीं करते हो तो दिल नहीं करता यार क्या करें, डीमोटिवेट इंसान हो जाता है तो दिल करता है छोड़ो यार, क्या एक दो व्यू आ रहे हैं कि इसके लिए बनानी है, आप लोगों के लिए बनाते हैं, तभी आप सपोर्ट करोगे तो रोज़ बनाते रहेंगे, बार बार आते रहेंगे। So till then bye bye.